नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में अगले दो महीने में पचास हजार युवाओं की होगी बहाली। झारखंड में नौकरी की बहार आने वाली है। बता दें, अगले दो महीने के भीतर पचास हजार से अधिक पदों पर राज्य सरकार ने नियुक्ति करने की तैयारी की है, जिसमें सर्वाधिक पद शिक्षा विभाग का है। बता दें, झारखंड में सरकारी विभागों के खाली पदों को भरने के लिए नियुक्ति प्रक्रिया में तेजी आई है। विवाद के बावजूद सरकार ने साहसिक कदम उठाते हुए बड़े पैमाने पर नियुक्ति करने का निर्णय लिया है। इसके तहत अगले दो महीने के भीतर करीब पचास हजार नियुक्तियां होगी, जो विभिन्न विभागों से जुड़ी है। जिन विभागों में बहाली होगी उसमें सर्वाधिक पद शिक्षा विभाग की है, जिसमें शिक्षक अधिक है। बता दें, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा पीजीटी की परीक्षा अगले महीने जुलाई के दूसरे सप्ताह में होने जा रही है। वहीं पीजीटी के विभिन्न विषयों के शिक्षकों के लिए इकतीस सौ बीस पदों पर नियुक्ति होनी है, जिसमें इक्कीस सौ सैंतीस रेगुलर वैकेंसी, वहीं सात सौ अठारह सीमित और शेष दो सौ पैंसठ बैकलॉग रिक्तियाँ हैं। इसी तरह करीब छब्बीस हजार शिक्षकों की बहाली के लिए जल्द ही विज्ञापन जारी होने वाला है, जो कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित होगी। इसी तरह सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के तहत 2025 पदों पर नियुक्ति होगी। इसके लिए आवेदन लिया जा रहा है। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार की हुई समीक्षा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर बुधवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की समीक्षा की गई, जिसमें कई आवश्यक निर्देश दिए गए। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के जरिए आम लोगों की समस्या का समाधान करने में जुटी हेमंत सरकार ने राज्य के सभी उपायुक्तों को जिला एवं प्रखंड स्तर पर लंबित आवेदनों को जल्द से जल्द निष्पादित करने का निर्देश दिए हैं। बुधवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने इस अभियान की समीक्षा करते हुए कई आवश्यक निर्देश दिए। समीक्षा बैठक में राज्य के विभिन्न जिलों से उपायुक्त ऑनलाइन जुड़े थे। इस दौरान आम लोगों को सरकारी योजना का लाभ ससमय कैसे मिले और इसको लेकर सरकारी कार्यालयों में लोगों को चक्कर न लगाना पड़े, इस पर विशेष ध्यान देने का निर्देश दिया गया। समीक्षा के दौरान जमीन म्यूटेशन की बड़ी संख्या में लंबित मामलों और जन्म प्रमाण पत्र को लेकर हो रही परेशानी जल्द से जल्द दूर करने के निर्देश भी दिए गए। ई विद्यावाहिनी पर छात्रों की डिटेल अपलोड नहीं करने वाले स्कूल होंगे बंद। झारखंड में ऐसे स्कूल जिन्होंने 30 जून तक ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर अपने छात्रों के बारे में त्रुटि रहित और पूरी जानकारी अपलोड किया है, उन स्कूलों को अब बंद करने की कार्रवाई शुरू की जाएगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने इसके लिए 30 जून की समय सीमा तय की है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसकी जानकारी सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को देते हुए इस टास्क को हर हाल में पूरा करने को कहा। राज्य परियोजना निदेशक के अनुसार ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर पूर्ण एवं त्रुटि रहित छात्रावार आंकड़ों को अपलोड और संकलित करने का काम 30 जून तक पूरा करने के निर्देश पहले ही सभी स्कूलों को दिए गए थे। ऐसे नहीं होने पर भारत सरकार के प्राप्त निर्देश के आलोक में वैसे स्कूल को बंद करने की कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए गए हैं।
झारखंड में झमाझम बरस रहा मानसून। झारखंड में मानसून के प्रवेश के बाद हुए झमाझम बारिश से राज्य के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। हालांकि रांची के मौसम विज्ञान के पूर्वानुमान के मुताबिक पहली जुलाई के बाद से राज्य में मौसम में फिर से बदलाव होगा और तापमान बढ़ोतरी होगी। यह सिलसिला जुलाई के प्रथम सप्ताह तक जारी रहेगा और तापमान में उतार चढ़ाव का दौर जारी रहेगा। बता दें, राजधानी रांची के मौसम की बात करें तो अगले चार दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे और बारिश होने की संभावना है। गुरुवार को भी सामान्यतः बादल छाए रहेंगे और दो या अधिक बार मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। वहीं 30 जून और 1 जुलाई को आंशिक बादल छाए रहेंगे और मेघ गर्जन के साथ बारिश होगी, जबकि 2 जुलाई को आंशिक बादल छाए रहने के बाद भी तापमान में उत्तरोत्तर बढ़ोतरी होगी। 108 एम्बुलेंस सेवा की टेंडर प्रक्रिया में जल्दबाजी करने पर घिरा विभाग। झारखंड के स्वास्थ्य विभाग द्वारा 108 एम्बुलेंस के संचालन को लेकर दिए जा रहे टेंडर को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। स्वास्थ्य विभाग की टेंडर प्रक्रिया पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। विभाग द्वारा बुधवार को आनन फानन में टेंडर के फाइनेंशियल बिड खोलने का निर्णय लेते हुए इसकी सूचना टेंडर में शामिल कंपनियों के प्रतिनिधियों को दी गई। हालांकि कुछ कंपनियों द्वारा अचानक सूचना दिए जाने के विरोध करने पर बिड खोला नहीं जा सका। अब इसे शनिवार को खोलने का निर्णय लिया गया। टेंडर में शामिल एक कंपनी के नाम नहीं छापने की शर्त पर कहा है कि टेंडर से जुड़ा मामला झारखंड उच्च न्यायालय में लंबित है। इसमें अगली सुनवाई एक अगस्त को होनी है। ऐसे में टेंडर खोलने में जल्दबाजी पर सवाल उठते हैं। पटना से रांची पहली बार पैसेंजर लेकर पहुंची वंदे भारत ट्रेन। Ranchi पटना वंदे भारत ट्रेन बुधवार से नियमित रूप से चलने लगी है। पटना से चलकर यह ट्रेन दोपहर एक बजे पहली बार रांची रेलवे स्टेशन पर पैसेंजर लेकर पहुंची। स्टेशन पहुंचने के साथ ही ट्रेन के साथ सेल्फी लेने वालों की होड़ लग गई, तो वहीं इस ट्रेन से पहली बार यात्रा करने वाले लोग भी बेहद उत्साहित दिखे और इंडियन रेलवे की जमकर की। बता दें, इस दौरान एक यात्री ने बताया है कि उनके लिए ये सफ़र बेहद शानदार रहा। साथ ही यात्रा के दौरान के मिलने वाले भोजन की क्वालिटी की भी तारीफ की है। वहीं वंदे भारत ट्रेन के चालक ने यात्रियों से अपील की है कि वे ट्रेन की संपत्ति को किसी तरह से नुकसान न पहुंचाए और सफ़र का आनंद ले। झारखंड में दवा दुकान खोलने के लिए अब फार्मासिस्ट की डिग्री जरूरत नहीं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के युवाओं के लिए एक बड़ा ऐलान किया है। कल्याण गुरुकुल और कौशल कॉलेज के 500 छात्र छात्राओं को नियुक्ति पत्र सौंपते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि अब पंचायत स्तर पर भी दवा की दुकानें खुलेंगी ताकि लोगों को दवा के लिए दूर दराज के इलाकों में जाना नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि पहले दवा दुकान खोलने के लिए फार्मासिस्ट की डिग्री होनी चाहिए थी, लेकिन अब इसकी ज़रूरत नहीं है।
अब पढ़े लिखे युवा भी दवा दुकान खोल सकते हैं। बता दें, राजधानी Ranchi के नगड़ा टोली स्थित आईटीआई कौशल कॉलेज परिसर में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह के दौरान संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि पहले दवा दुकान खोलने के लिए फार्मासिस्ट की डिग्री होनी चाहिए थी, लेकिन अब जब दवा के डिब्बे में ही सब कुछ लिखा हुआ है तो डिग्री की क्या जरूरत है। झामुमो का केंद्र और बीजेपी सरकार पर बड़ा आरोप। झामुमो ने भारत सरकार, रेलवे और बीजेपी पर बड़ा आरोप लगाया है। झारखंड के सत्ताधारी पार्टी का आरोप है कि वंदे भारत उद्घाटन कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आमंत्रित नहीं किया गया। झामुमो ने इसे देश के फेडरल ढांचे के खिलाफ बताया है। झामुमो नेता ने कहा है कि जो विज्ञापन आए उसमें मध्य प्रदेश, झारखंड और बिहार के राज्यपाल का नाम दिया गया, जबकि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम नहीं दिया गया। वहीं झामुमो ने बीजेपी और केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है कि उन्होंने वंदे भारत के लिए किए गए कार्यक्रम में मुख्यमंत्री को आमंत्रण नहीं किया। झामुमो ने आरोप लगाया कि पीएम सिर्फ अपनी और बीजेपी की बात करते हैं। बकरीद को लेकर झारखंड में सुरक्षा के कड़े इंतजाम। बकरीद को लेकर झारखंड की पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड पर है। Ranchi में एक तरफ जहां शहर के सभी संवेदनशील स्थानों पर पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है, वहीं एसएसपी के नेतृत्व में शहर के सभी संवेदनशील स्थानों पर बुधवार को फ्लैग मार्च भी किया गया। Ranchi एसएसपी ने बताया है कि राजधानी में बकरीद की सुरक्षा को लेकर 2000 जवान तैनात किए गए हैं। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने बताया है कि सभी संवेदनशील जगह पर रैपिड एक्शन फोर्स को तैनात किया गया है। जूनियर एशिया कप हॉकी प्रतियोगिता झारखंड के तीन खिलाड़ी सम्मानित। जूनियर एशिया कप हॉकी प्रतियोगिता की विजेता टीम में शामिल झारखंड के तीन खिलाड़ियों को Ranchi में सम्मानित किया गया। इस मौके पर खिलाड़ियों ने अपनी सफलता का क्रेडिट राज्य में खेल इंफ्रास्ट्रक्चर और सीएम को दिया। बता दें, झारखंड की तीन बेटियों ने एक बार फिर राज्य का नाम रोशन किया है। जूनियर एशिया कप हॉकी प्रतियोगिता की विजेता टीम में शामिल महिमा टेटे, रोशनी कुमारी और दीपिका सोरेन को Ranchi एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम के सेमिनार हॉल में सम्मानित किया गया। रबिका पहाड़िन हत्याकांड, तीन आरोपियों को मिली सशर्त जमानत। साहेबगंज के चर्चित रबिका पहाड़िन हत्याकांड मामले में तीन आरोपियों को हाई कोर्ट से सशर्त जमानत मिल गई है। जमानत पाने वालों में मुख्य अभियुक्त दिलदार अंसारी के भाई आमिर हुसैन, महताब और बहन गुलेरा का नाम शामिल है। जमानत याचिका पर हाई कोर्ट के न्यायाधीश नवनीत कुमार की अदालत में सुनवाई हुई। बचाव पक्ष की ओर से रोहन मजुमदार ने दलील दी कि तीनों आरोपी हत्याकांड में शामिल नहीं थे। सुनवाई के बाद कोर्ट ने पच्चीस पच्चीस हजार के दो मुचलके के साथ हर दिन बोरियो थाना में आकर हाजिरी लगाने की शर्त पर जमानत दी है।
झारखंड में अब लड़कियों की तरह लड़के भी कर पाएंगे नर्सिंग की training. Cm Hemant Soren Pragya foundation ITI Kaushal college के कार्यक्रम में शामिल हुए। यहां उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार जल्द ही लड़कियों की तरह लड़कों को भी नर्सिंग की ट्रेनिंग की मान्यता देने का फैसला लेगी। बता दें, झारखंड में अब लड़कियों की तरह लड़के भी नर्सिंग की ट्रेनिंग ले सकेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रज्ञा फाउंडेशन द्वारा संचालित आईटीआई कौशल कॉलेज में आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए इसकी घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार जल्द ही इस संबंध में निर्णय लेगी। इस मौके पर सीएम ने आईटीआई कौशल कॉलेज नर्सिंग और कल्याण गुरुकुल के विद्यार्थियों को प्रशिक्षण के बाद विभिन्न संस्थानों में कार्य करने के लिए नियुक्ति पत्र भी दिया है। उत्कृष्ट विद्यालयों में एक जुलाई से शुरू होगी शैक्षणिक सत्र। झारखंड के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में एक जुलाई से सत्र 2023-24 का नया शैक्षणिक सत्र शुरू होगा। 30 जून तक इन स्कूलों में नामांकन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी और 1 जुलाई से विधिवत प्रवेशोत्सव समारोह का आयोजन कर पठन पाठन शुरू किया जाएगा। इसके लिए झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दे दिया है। जेईपीसी की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने निर्देश दिया है कि प्रवेशोत्सव के लिए समारोह आयोजित किए जाए, जिसमें स्कूल के सभी बच्चे, शिक्षक, प्रधानाध्यापक व प्रबंध समिति के सदस्यगण भी उपस्थित रहें। पुलिस कार्रवाई के विरोध में टाना भक्तों का मोराबादी में प्रदर्शन। 10 अक्टूबर 2022 को लातेहार में टाना भक्तों पर हुई पुलिस कार्रवाई के विरोध में बुधवार को टाना भक्तों ने मोराबादी में बापू वाटिका के पास प्रदर्शन किया। झारखंड प्रदेश टाना भगत स्वतंत्रता संग्राम सेनानी स्मारक निर्माण समिति ने प्रदर्शन कर गिरफ्तार टाना भक्तों की रिहाई व केस उठाने की मांग की गई। बता दें, मौके पर अखिल भारतीय आदिवासी कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष शिवाजी राव मोघे ने कार्रवाई को दुर्भाग्यपूर्ण बताया है। उन्होंने कहा है, मुख्यमंत्री से सकारात्मक पहल करने का भरोसा है। पूर्व मंत्री बंधु तिर्की ने कहा है कि 200 टाना भक्तों को नामजद किया गया है और 38 को झारखंड की जेलों में डाल दिया गया, यह अन्यायपूर्ण है। हजारीबाग की नाबालिग को एसिड पिलाने के मामले में 12 को रिपोर्ट पेश करेगी सरकार। हजारीबाग की नाबालिग लड़की को एसिड पिलाए जाने के अनुसंधान, इलाज और पुनर्वास पर अद्यतन जानकारी देने के लिए सरकार ने बुधवार को हाई कोर्ट से समय देने का आग्रह किया है। इस आग्रह को स्वीकार करते हुए चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने 12 जुलाई तक सरकार को विस्तृत रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया। इस मामले की पूर्व में सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने सरकार को पीड़िता का इलाज रिम्स में कराने और इसका खर्च भी वहन करने का निर्देश दिया था। देश के तीन आदिवासी रचनाकारों की पांडुलिपि होंगे पुरस्कृत और प्रकाशित। 9 अगस्त यानी विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर देश के तीन आदिवासी रचनाकारों की पांडुलिपियों को पुरस्कृत और प्रकाशित किया जाएगा। यह पुरस्कार आदिवासी साहित्य को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से दिया जाएगा। बता दें, यह पुरस्कार जयपाल जूलियस हन्ना साहित्य अवार्ड 2023 के तहत मौलिक और अप्रकाशित पांडुलिपियों को दिए जाएंगे।
इस योजना में किसी भी उम्र के आदिवासी रचनाकार भाग ले सकते हैं। इसकी घोषणा राजधानी Ranchi में प्यारा करकेटा फाउंडेशन की सचिव और आदिवासी लेखिका वंदना टेटे ने की है। बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत भरे जाएंगे गड्ढे। ग्रामीण विकास विभाग के सचिव चंद्रशेखर की अध्यक्षता में ग्रामीण विकास की योजनाओं की समीक्षा की गई। डीडीसी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस समीक्षा बैठक में कहा गया कि मनरेगा योजना नहीं है, बल्कि यह ग्रामीणों के रोजगार सृजन का सशक्त माध्यम है। उन्होंने राज्य के सभी डीडीसी को मनरेगा कार्य की पूरी तरह से निगरानी करते हुए मनरेगा से संचालित योजनाएं धरातल पर दिखाई देने का निर्देश दिया। साथ ही मनरेगा से संचालित योजनाओं को लेकर कई अन्य महत्वपूर्ण निर्देश भी डीडीसी को दिए गए। ग्रामीण विकास सचिव ने कहा है कि ग्रामीण विकास की योजनाओं में डीडीसी का महत्वपूर्ण रोल है। उन्होंने कहा है कि लक्ष्य पूरा करने पर ध्यान दें ताकि शिकायतें नहीं मिलनी चाहिए। पीएम मोदी के समान नागरिक संहिता वाले बयान पर Cm Hemant का पलटवार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समान नागरिक संहिता वाले बयान पर बुधवार को झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पलटवार किया है। पत्रकारों से मुखातिब होते हुए श्री सोरेन ने कहा है कि पहले उनसे पूछो कि वे रोजगार कहां से देंगे, महंगाई को कम कैसे करेंगे, इन विषयों पर उन्हें पहले बोलना चाहिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राजधानी Ranchi में नर्सिंग आईटीआई कौशल कॉलेज और कल्याण गुरुकुल के 500 छात्र छात्राओं को नियुक्ति पत्र दिया। इस अवसर पर उन्होंने आईटीआई कौशल कॉलेज की छात्राओं द्वारा संचालित सेवा कैफे का उद्घाटन भी किया है। लोहरदगा के आवासीय विद्यालय की छात्राओं ने थाईलैंड में दिखाया दम। थाईलैंड में अंतर्राष्ट्रीय कराटे प्रतियोगिता खेलने गई लोहरदगा जिले के आवासीय विद्यालय के बच्चों ने लोहरदगा जिला और राज्य समेत पूरे देश का मान बढ़ाया है। लोहरदगा जिले में कस्तूरबा गांधी आवासीय और झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय की बच्चियों ने थाईलैंड में भारत की ओर से खेलते हुए चार स्वर्ण पदक और तीन रजत पदक झटके हैं। लोहरदगा जिला कराटा संघ के अध्यक्ष सेसई व कोच अमित कुमार सिंह के नेतृत्व में लोहरदगा जिला के बच्चियों ने बेहद प्रदर्शन किया है। Icon actor of the year बने झारखंड के जावेद पठान। बॉलीवुड एक्टर जावेद पठान को छत्रपति शिवाजी महाराज गौरव अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। Dada Saheb Phalke icon award films organisation के संस्थापक चेयरमैन कल्याण जी जाना की ओर से कार्यक्रम का आयोजन मुंबई के अंधेरी पश्चिम के चार बंगला स्थित मुक्ति फाउंडेशन हॉल में किया गया था। जावेद पठान को यह अवार्ड एनआरआई वॉइस फिल्म के लिए मिली है, जहां उन्हें icon actor of the year की उपाधि दी गई। बता दें कि छत्रपति शिवाजी महाराज गौरव अवार्ड से उन्हें नवाजा जाता है, जो समाज को एक बेहतर संदेश देते हैं या जिन्होंने समाज के लिए अच्छा काम किया हो।
लोकायुक्त की नियुक्ति पर नेता प्रतिपक्ष को लेकर फंसा पेच। लोकायुक्त की नियुक्ति के लिए विधानसभा में मुख्य विपक्षी दल भाजपा का परामर्श आवश्यक है। इसके लिए विधानसभा सचिवालय ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश को पत्र लिखकर एक सप्ताह में नाम प्रस्तावित करने का आग्रह किया। इस संबंध में विधानसभा सचिवालय ने हाई कोर्ट में लंबित वाद का हवाला दिया है। भाजपा इस पत्र पर कानूनी सलाह लेगी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि विधिक राय ली जा रही है, मसला कानूनी है, इसलिए यह आवश्यक है। विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद हैदर ने पत्र में उल्लेख किया है कि दो बार पूर्व में भी पत्र भेजा गया है। बोकारो मेडिकल कॉलेज का रोड मैप बनकर तैयार। बोकारो में मेडिकल कॉलेज की स्थापना के लिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट प्रपोजल तैयार कर लिया गया है। यह पीआरपी 100 बेड के मेडिकल कॉलेज के लिए तैयार किया गया है। साथ ही 500 बेड के अस्पताल का निर्माण भी होगा। इसमें एकेडमिक ब्लॉक के अलावा एक ऑडिटोरियम, डॉक्टरों और पैरामेडिकल कर्मियों के आवास, छात्र छात्राओं के लिए अलग अलग आवास, प्लेग्राउंड, छात्रों और शिक्षकों के मनोरंजन के लिए अलग अलग व्यवस्थाएं, मल्टीपर्पज हॉल, गेस्ट फैसिलिटी के लिए अलग से कक्ष आदि की सुविधाओं के लिए विस्तृत रिपोर्ट तैयार की गई। मेडिकल कॉलेज का अपना अलग पावर हाउस होगा। इसमें सोलर सिस्टम की भी व्यवस्था की जाएगी। जामताड़ा में सावन से पहले शिवलिंग के त्रिशूल के साथ छेड़छाड़। जामताड़ा के नारायणपुर थाना क्षेत्र के बोरवा गांव में शिवरात्रि के दौरान स्थापित शिवलिंग के साथ लगाए गए त्रिशूल को असामाजिक तत्वों ने उखाड़ कर फेंक दिया। श्रावण माह से पहले धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली इस घटना से आदिवासी समाज में भारी आक्रोश देखा गया। मिली जानकारी के मुताबिक इसी साल शिवरात्रि के दौरान एक शिवलिंग को समाज के लोगों ने स्थापित किया था। लोगों ने धार्मिक स्थल पर पूजा अर्चना भी की थी। मंदिर के सामने से त्रिशूल हटाए जाने की खबर फैलते ही आसपास के ग्रामीण इकट्ठा हुए और मांझी हड़ाम के नेतृत्व में बुधवार दोपहर इस मामले पर बैठक कर कड़ी आपत्ति जताई है। आईपीएस कैडर में प्रमोट हुए सीएम सुरक्षा डीएसपी समेत 24 अधिकारी। राज्य पुलिस सेवा कैडर से भारतीय पुलिस सेवा कैडर में 24 पदाधिकारियों को प्रमोशन मिल गई है। गत 19 जून को यूपीएससी बोर्ड की मुहर लगने के बाद उक्त सूची जारी हो गई है। आईपीएस में प्रमोट पदाधिकारियों में सीएम सुरक्षा के डीएसपी डॉक्टर विमल कुमार, Ranchi के खलारी डीएसपी अनिमेश नैथानी सहित अन्य मौजूद हैं। प्रमोट किए गए अधिकारियों से गृह विभाग ने 30 जून तक घोषणा पत्र मांगा है ताकि आगे की कागजी कार्रवाई पूरी की जा सके। Cm Hemant ने कहा, रोजगार और महंगाई के बारे में बात करें प्रधानमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने समान नागरिक संहिता पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान पर निशाना साधते हुए Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि उन्हें पहले बेरोजगारी और महंगाई को नियंत्रित करने पर बोलना चाहिए। कल्याण गुरुकुल के छात्रों को नियुक्ति पत्र वितरण करने के बाद मीडिया से मुखातिब होते हुए Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि उन्हें बताना चाहिए कि वह पहले रोजगार कैसे देंगे और महंगाई कैसे कम करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.